ये Green India champion agro private limited company एवं Tissue Cultures Plants Laboratory का प्राइमरी एरिया है। यहाँ डबल डोर सिस्टम लगा हुआ है। आप देख रहे हैं कि अभी हम प्राइमरी एरिया की ओर प्रस्थान कर रहे हैं एवं यहाँ आपको प्लांट्स वॉशिंग एरिया से निकाले गए सभी पौधे ग्रेडिंग के हिसाब से नेट पॉट में शिफ्ट किए जा रहे हैं और शिफ्ट करने के उपरांत इसे टनल्स के अंदर ग्रोथ करने के लिए रखा जाता है। इस टनल्स में तापमान को मेंटेन किया जाता है और इसमें fence system, pad system, fogger system इत्यादि लगाए जाते हैं ताकि सभी पौधों की नियमित रूप से वृद्धि हो सके। इस प्राइमरी एरिया को चारों तरफ से insect net polythene cover paper से पूर्ण रूप से ढक दिया जाता है क्योंकि बारिश का पानी अंदर न आ सके। इस सिस्टम में पौधों की वृद्धि के लिए अपेक्षा के अनुसार पौधों को नियमित रूप से तापमान दिया जाता है। यदि किसी कारणवश बारिश की वजह से तापमान ठंडा यदि हो जाता है तो इसके चारों ओर कर्टन रखे होते हैं। कर्टन को नीचे करने पे प्राइमरी एरिया में तापमान में वृद्धि होती है।